Bihar police अकादमी एवं बिहार सैन्य पुलिस के डीजी गुप्तेश्वर पांडेय अब बिहार के डीजीपी बन चुके हैं। 1987 बैच के आईपीएस अधिकारी गुप्तेश्वर पांडेय का जन्म बक्सर जिला के छोटे से गांव गेरुआ में 1961 में हुआ था। बिजली, सड़क, अस्पताल और स्कूल जैसी मूलभूत सुविधाओं से कटे इस गांव के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा के लिए नदी नाला पार कर दूर के गांव जाना होता था। दूसरे गांव में स्कूल में भी मूलभूत सुविधाओं का अभाव था। कोई बेंच, डेस्क, कुर्सी नहीं थी। गुरुजी के बैठने के लिए चारपाई और छात्रों के लिए बोड़ा या जूट की टाट रखी होती थी। पढ़ाई का माध्यम भी ठेठ भोजपुरी होता था। ऐसे माहौल में गुप्तेश्वर पांडेय की जीवन यात्रा की शुरुआत हुई। सुविधा विहीन परिवार, समाज और गांव से होने के बावजूद गुप्तेश्वर के दिल में कुछ बड़ा करने का जज्बा था और यही कारण रहा कि तमाम प्रतिकूल परिस्थितियों के बावजूद भी पुलिस के शीर्ष पद की जिम्मेदारी गुप्तेश्वर पांडेय को सौंपी गई है। 12वीं कक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण करने के बाद उन्होंने पटना विश्वविद्यालय में नामांकन कराया और अपनी मेधा, परिश्रम और दृढ़ संकल्प के जरिए बिना किसी कोचिंग के स्वाध्याय के बल पर 1986 में आईआरएस बने। संतुष्ट नहीं हुए तो दोबारा परीक्षा दी और आईपीएस बन गए। बिहार में सेवा का मौका मिला। 31 साल की सेवा में Gupteshwar Pandey ASP, SP, SSP, DIG, IG एवं एडीजी के रूप में बिहार के 26 जिलों में काम कर चुके हैं। उन्हें कम्युनिटी पुलिसिंग के पुरोधा के रूप में जाना जाता है। कम्युनिटी पुलिसिंग के जरिए ही उन्होंने 1983-84 में बेगूसराय, 1995-96 में जहानाबाद जिले को अपराध मुक्त किया था। और अब बिहार की एक बड़ी जिम्मेवारी गुप्तेश्वर पांडेय को सौंपी गई है। बिहार के डीजीपी बनाए गए हैं। गृह विभाग ने अधिसूचना जारी कर गुप्तेश्वर पांडेय को बिहार का नया डीजीपी नियुक्त किया है। एक बड़ी जिम्मेदारी गुप्तेश्वर पांडेय के कंधों पर सौंपी गई है। Bureau report, live cities.